हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल gaur classes पर। तो बच्चों One Shot Series में आज हम नेक्स्ट जो पार्ट लेकर आए हैं वो है हमारा topic number quantification and numerical application, यानी जो फर्स्ट चैप्टर है अगर हम बुक के हिसाब से बात करें तो इसका जितना भी कंसेप्ट है इसके अंदर कई सारे टॉपिक्स हैं। इसके अंदर कॉन्ग्रुएंस मॉडुलो भी है, इसके अंदर एलिगेशन एंड मिक्सचर भी है, रेसेस एंड गेम्स भी है, बोट्स एंड स्ट्रीम्स भी है, पाइप एंड सिस्टम्स भी है। तो ये सारा का सारा जो कंसेप्ट है, पांचों के पांचों के पांच कंसेप्ट जो है आज की हम इसी वीडियो के अंदर करेंगे, ठीक है। और एक ही वीडियो के अंदर आपका जो नंबर क्वांटिफिकेशन है ये कंप्लीट खत्म हो जाएगा। बेसिक कंसेप्ट्स करेंगे, समझेंगे, फार्मूला समझेंगे, उसके अलावा क्वेश्चंस भी प्रैक्टिस करेंगे कि आपको इस तरह के क्वेश्चंस किस तरीके से इसके क्वेश्चंस करने हैं। और मोस्ट ऑफ द क्वेश्चन यहाँ पर लिए हैं मैंने cbse हैंडबुक के जो एग्जाम्पल्स हैं उसमें से लिए हैं, ताकि आपकी cbse हैंडबुक की प्रैक्टिस भी साथ साथ हो जाए, ठीक है। लेकिन वीडियो देखने के बाद काम आपको एक ज़रूर करना है। ये वीडियो देखने के बाद ये नहीं कि ये वीडियो कर लिया और इनफ। कमेंट में कई बार आता है कि सर ये वीडियो ही इनफ है। वीडियो इनफ है, लेकिन प्रैक्टिस आपको और करनी है ताकि आप इसमें और ज़्यादा अच्छे तरीके से शार्प हो जाएं, इसमें और अच्छे मार्क्स आप लेकर आ सकें। तो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहला जो कंसेप्ट है हमारा कॉन्ग्रुएंस मॉडुलो का ही कंसेप्ट है। तो कॉन्ग्रुएंस मॉडुलो बेसिकली हम यूज़ करते हैं जहाँ पर रैप अराउंड सिस्टम काम करता है। रैप अराउंड सिस्टम का मतलब होता है कि एक पर्टिकुलर पॉइंट तक पहुंचने के बाद फिर जब आपको वापस स्टार्ट करना पड़ता है, जैसे फॉर एग्जांपल क्लॉक होती है, तो क्लॉक में जब आप 12 पर पहुंचते हैं तो 12 के बाद 13 उसमें नहीं होता है, ठीक है, फिर आप वापस 1 पर आते हैं। अगर हम इंटरनेशनल टाइम की बात करें तो 12 के बाद 13 आवर्स उसके अंदर होते हैं, लेकिन उसमें भी फिर जाके 24 आवर्स के बाद फिर आपको वापस आना पड़ता है। तो यानी यहाँ पर रैप अराउंड सिस्टम काम कर रहा है। तो इस तरह का सिस्टम जब होता है तो वहाँ पर हम कॉन्ग्रुएंस मॉडुलो यूज़ करते हैं निकालने के लिए। अब कॉन्ग्रुएंस मॉडुलो में जब आप लिखते हो, ठीक है, किस तरीके से आप लिखोगे, अगर हम यहाँ पर जो हमने यूक्लिड डिवीजन लेमा पढ़ा था छोटी क्लासेस में, उसमें हम पढ़ते थे A equals to B Q plus R, यानी ए को अगर हम बी से डिवाइड करते हैं तो हमारे पास एक रिमाइंडर आता है और एक क्वोशेंट आता है। अब यहाँ पर क्योंकि जो अर्थमेटिक मॉड, जो कॉन्ग्रुएंस मॉडुलो होता है ना, ये अर्थमेटिक ऑफ रिमाइंडर होता है, यानी यहाँ पर रिमाइंडर का रोल होता है, क्वोशेंट का यहाँ पर कोई रोल नहीं होता। तो इसको जब हम लिखते हैं तो इस तरीके से एक्सप्रेस करते हैं A mod B equals to R, यानी ए को हमने बी से डिवाइड किया तो हमारे पास एक रिमाइंडर आ गया। क्वोशेंट का इसमें कोई रोल नहीं है, इसलिए क्वोशेंट को हम यहाँ पर मेंशन नहीं करते हैं। अगर हम कॉन्ग्रुएंस मॉडुलो में इसी चीज़ को लिखें तो इस तरीके से लिखा जाता है A is congruent to B modulo N. इसका एक मतलब ये भी होता है कि अगर मैं बी को इधर लाके माइनस करूं, यानी मैं लिखूं यहाँ पर ए माइनस बी, तो ए माइनस बी करने पर जो भी वैल्यू आएगी वो एन की मल्टीपल होगी, यानी यहाँ पर जो एन आपको दिया हुआ है उसका मल्टीपल होगा। अब यहाँ पर लैम्डा की वैल्यू कुछ भी हो सकती है, 1 2 3 माइनस में भी हो सकती है, मतलब एन की टेबल में ये वैल्यू आएगी ए माइनस बी, ठीक है। जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ पर हमने लिखा है forty nine congruent to fourteen mod five, तो इसका मतलब ये हुआ कि अगर मैं 14 को इधर लाके 49 में से माइनस करता हूँ तो माइनस करने के बाद जो मेरे पास वैल्यू आ रही है 35, वो 35 5 की टेबल में आएगा, तभी ये कॉन्ग्रुएंस मॉडुलो की स्टेटमेंट ठीक होगी। अगर ये ऐसा नहीं होता तो इसका मतलब स्टेटमेंट में गड़बड़ है, स्टेटमेंट ठीक नहीं है।
अब इसकी कुछ प्रॉपर्टीज होती हैं। एडिशन प्रॉपर्टी के अंदर क्या होता है कि अगर आपके पास a plus B equals to C है तो आप इसमें मॉडुलो अगर लगाना चाहते हैं तो आप इसको ऐसे लिख सकते हैं ए मॉड एन प्लस में b mod n is congruent to C mod n, या फिर आप ए और बी दोनों को इकट्ठा करके लिख सकते हैं a plus B mod n equals to A mod n plus B mod n. अगर आप लेफ्ट हैंड साइड में कुछ ऐड करते हो, अगर आपने लेफ्ट हैंड साइड में के ऐड किया है तो आप राइट हैंड साइड में भी के ऐड कर दोगे, सिर्फ बी के अंदर, एन के अंदर कुछ नहीं करना है, सिर्फ बी के अंदर आपको ऐड करना है। ऐसे अगर यहाँ पर आप A congruent to B mod N है और C congruent to D mod N है तो इन दोनों कॉन्ग्रुएंट को आप इकट्ठा कर सकते हो ऐसे A plus C congruent to B plus D mod N. अब यही सेम प्रॉपर्टी जब हम मल्टीप्लिकेशन में जाते हैं तो बस साइन चेंज हो जाएगा, प्लस की जगह मल्टीप्लाई, बाकी सब कुछ प्रॉपर्टी वैसी की वैसी ही रहेगी। एक प्रॉपर्टी इसमें होती है एक्सपोनेंट की। एक्सपोनेंट में क्या होता है, अगर a congruent to B mod N लिखा हुआ है आपने तो ए की पावर अगर आप के करेंगे तो इधर से बी की पावर भी के हो जाएगी, यानी दोनों तरफ आपको पावर को इंक्रीज करना है। और ये क्वेश्चन आता है हमारे काम जब हम, जब हमारे पास पावर बड़ी बड़ी दी होती है, उसका हमें रिमाइंडर फाइंड करना होता है, तो ये प्रॉपर्टी बड़े काम आती है। उसके बाद बारी आती है इक्विवेलेंस क्लास की। तो इक्विवेलेंस क्लास के अंदर क्या होता है, तो इक्विवेलेंस क्लास के अंदर कहता है कि अगर आपके पास इक्विवेलेंस क्लास को देखो ऐसे लिखा जाता है, ठीक है, यहाँ पर ये जो ब्रैकेट होती है ना, ये बड़ी वाली ब्रैकेट हम लगाते हैं, अगर ऐसे लिखा हुआ मतलब ये इक्विवेलेंस क्लास ऑफ एक्स आपसे पूछ रहा है। इसका मतलब क्या होता है कि x belongs to Z, we define the equivalence class for x with respect to mod m by the following. अब इसका मतलब ये हुआ कि भाई इसका जब आप निकालते हो इक्विवेलेंस क्लास, और यहाँ पर आ गया a belongs to Z, Z मतलब हो गया इंटीजर, यानी ए जो होगा वो कोई इंटीजर होगा, और इसको आप इस तरीके से लिखेंगे इक्विवेलेंस क्लास निकालने के लिए a equals to x mod m। जैसे अगर आपको निकालनी है इक्विवेलेंस क्लास, m की वैल्यू अगर थ्री है आपके पास, x की वैल्यू जीरो है। अब x की वैल्यू जीरो का मतलब आपको जीरो की इक्विवेलेंस क्लास निकालनी है, तो उसके अंदर आपको सिंपली क्या करना है, जो भी आपको यहाँ पर दिया होगा ना m, वही वैल्यू आपको एक बार प्लस करनी है, एक बार माइनस करनी है। यहाँ पर तो जिसकी आप इक्विवेलेंस क्लास निकाल रहे हो, जीरो की निकाल रहे हो, तो जीरो के अंदर आपने एक बार थ्री प्लस करना है, एक बार माइनस करना है, फिर जो वैल्यू आएगी फिर उसके अंदर प्लस थ्री करना है, फिर माइनस करना है। तो इस तरीके से आप वैल्यू लिखते जाओगे तो आपकी इक्विवेलेंस क्लास निकल जाएगी। अब जैसे फॉर एग्जांपल अगर हम वन की लेते हैं और एम की वैल्यू थ्री रखते हैं, तो इसका मतलब वन में आप थ्री ऐड करोगे तो फोर आ जाएगा, फिर फोर में थ्री ऐड करोगे सेवन आ जाएगा। ऐसे अगर आप माइनस करते जाओगे, वन में से थ्री माइनस करेंगे माइनस टू आ जाएगा, वन में से माइनस फाइव कर, माइनस टू में से फिर माइनस थ्री करेंगे तो माइनस फाइव आ जाएगा। यानी थ्री नेगेटिव साइड बढ़ाते जाना है और थ्री पॉजिटिव साइड भी बढ़ाते जाना है। तो जो भी आपको ये बस यहाँ पर मोड में वैल्यू दे रखी होगी, बस उस वैल्यू को आपको एक बार प्लस करना है और एक बार माइनस करना है।
Addition modulo m, addition modulo में क्या होता है, इस तरह इसका जो क्वेश्चन है ना, ये इस तरह के जो हमारे पास एडिशन, सब्ट्रैक्शन और मल्टीप्लिकेशन मॉडुलो है, इसका question last year board exam में भी आया था। तो इसमें क्या था, given two positive integer a and b, the addition modulo m denoted by this. अगर ऐसे लिखा हुआ है तो इसका मतलब ये एडिशन मॉडुलो के बारे में आपसे पूछ रहा है। अब एडिशन मॉडुलो में कैसे लिखा जाएगा, जैसे ए प्लस बी, फिर बीच में आएगा यहाँ पर एडिशन मॉडुलो। तो इसका मतलब आपको बस क्या करना है, ए और बी को ऐड करके उसका मॉड एम निकाल देना है। अगर ए और बी को ऐड करके आपके पास एम से वैल्यू बड़ी आती है तो आप डिवाइड करके रिमाइंडर निकाल देंगे, या फिर अगर ये वैल्यू छोटी आती है तो वही हमारा आंसर हो जाएगा। और सेम चीज़ सब्ट्रैक्शन में होगी, अगर यहाँ पर सब्ट्रैक्शन लगा हुआ है तो सब्ट्रैक्शन मॉडुलो है, और अगर यहाँ मल्टीप्लाई लगा हुआ है तो मल्टीप्लिकेशन मॉडुलो है। सभी के अंदर काम आपको यही करना है कि अगर यहाँ सब्ट्रैक्शन दिया हुआ है तो माइनस करना है, माइनस करने के बाद जो आपके पास वैल्यू आ रही है यहाँ पर, तो अगर इसमें ये वैल्यू वैल्यू माइनस करने के बाद एम से बड़ी आती है तो डिवाइड करके हम रिमाइंडर निकाल लेंगे, और अगर छोटी वैल्यू आती है तो वही हमारा आंसर बन जाएगा। और सेम काम हम मल्टीप्लिकेशन में करेंगे। तो इस तरह से आप जो इसकी मॉडुलो वैल्यू है वो बड़े आराम से आप निकाल सकते हैं। एक एक नंबर के क्वेश्चन है, छोटे छोटे क्वेश्चन है। अब यहाँ पर देखिए क्वेश्चन देखते हैं, यहाँ पर x कहता है सेवन है, y थ्री है, then verify that x mod y equals to x plus k y mod y for k equals to six. तो आपको जो वैल्यूज़ दे रखी है वो वैल्यूज़ आपको पुट करनी है। x की जगह आपको सेवन पुट करना है, यहाँ पर आ जाएगा seven mod three is equals to seven plus k की जगह रखेंगे हम सिक्स और y की जगह रखेंगे हम थ्री, ठीक है, मॉड y। तो ये कह रहा है कि ये दोनों वैल्यू आपस में बराबर है। तो यहाँ पर जो सेवन मॉड थ्री आप करोगे, यानी सेवन को अगर आप थ्री से डिवाइड करोगे तो आपके पास रिमाइंडर बचेगा वन, थ्री टू ज़ा सिक्स होता है। तो यहाँ पर ये आ जाएगा वन मॉड थ्री। अब यहाँ पर देखो सेवन ही हो गया और सिक्स थ्री ज़ा एटीन, एटीन प्लस सेवन कितना हो गया, एटीन प्लस सेवन ट्वेंटी फाइव। अब ट्वेंटी फाइव को अगर आप थ्री से डिवाइड करोगे तो यहाँ पर आ जाएगा रिमाइंडर वन, तो ये भी वन मॉड थ्री है, यानी इसका रिमाइंडर भी वन आ रहा है और इसका रिमाइंडर भी वन आ रहा है। तो हम ये कह सकते हैं कि ये दोनों, ये जो स्टेटमेंट है ये आपस में इक्वल है, इसको हमने कर दिया है वेरीफाई। उसके बाद यहाँ पर कहता है कि 14 plus eight mod five is equals to 14 mod five plus eight mod five, mod five mod five. तो यहाँ पर ये कह रहा है कि ये वाली जो स्टेटमेंट है ना ये भी आपस में इक्वल है। ये मॉड फाइव मॉड फाइव दो बार तो नहीं आना चाहिए। तो यहाँ पर देखो 14 प्लस एट ट्वेंटी टू mod five. अब 22 को अगर आप 5 से डिवाइड करते हो तो फाइव फोर जा ट्वेंटी, तो दो रिमाइंडर बचेगा। तो यहाँ पर आप लिखो टू मॉड फाइव, और यहाँ राइट हैंड साइड में 14 मॉड फाइव करेंगे आप, 14 को अगर आप 5 से डिवाइड करेंगे तो रिमाइंडर बचेगा 4, और एट को डिवाइड करेंगे तो रिमाइंडर बचेगा थ्री। अब आप इन दोनों को ऐड कर दो, जो एडिशन वाली प्रॉपर्टी थी उसके हिसाब से फोर प्लस थ्री दोनों को हम ऐड कर सकते हैं, ये बनेगा सेवन मॉड फाइव और सेवन को अगर आप डिवाइड करते हैं फाइव से तो रिमाइंडर बचता है टू। तो यहाँ पर भी जो लेफ्ट हैंड साइड है और राइट हैंड साइड है दोनों आपस में इक्वल आ गई। तो इस तरह से आप वेरीफाई कर सकते हो स्टेटमेंट को। वेरीफाई करने के बाद जब नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम चलते हैं तो यहाँ पर आपसे पूछ रहा है कि find the remainder, find the remainder when this is divided by seven. अब अगर हम सेवन से इसको आपको डिवाइड करेंगे तो रिमाइंडर क्या आएगा। अगर हम प्रॉपर्टी का यूज़ ना करें तो यहाँ से इसका रिमाइंडर निकालना बड़ा मुश्किल काम हो जाएगा, क्योंकि ये सारा का सारा मल्टीप्लाई तो हम कर नहीं सकते। तो हम क्या करेंगे, जो यहाँ पर मल्टीप्लिकेशन की प्रॉपर्टी थी उसके अकॉर्डिंग हम सबका अलग अलग मॉड निकाल लेंगे। हम one one twenty seven mod seven निकालेंगे, फिर into one thirty seven mod seven निकालेंगे, फिर ट्वेंटी थ्री इन मॉड सेवन निकालेंगे, फिफ्टी मॉड सेवन निकालेंगे और two thirty five mod seven निकालेंगे और फिफ्टीन मॉड सेवन निकालेंगे। अब ये क्योंकि छोटे छोटे नंबर है, इनको हम सेवन से डिवाइड इजीली कर सकते हैं। तो अब वन ट्वेंटी सेवन को अगर आप सेवन से डिवाइड करोगे तो आएगा सेवन वन ज़ा सेवन, फाइव बचेगा, यहाँ पर आ जाएगा फिफ्टी सेवन और सेवन एट जब होता है फिफ्टी सिक्स, यानी एक रिमाइंडर बच रहा है। तो यहाँ से हमारे पास एक आया, इसको डिवाइड करोगे आप सेवन से, फिर सेवन वन ज़ा सेवन, थर्टीन माइनस सेवन करेंगे सिक्स, यानी सिक्सटी सेवन बनेगा, और सेवन नाइन ज़ा सिक्सटी थ्री होता है तो रिमाइंडर बचेगा फोर। तो आप वर्बली डिवाइड कर सकते हैं, वर्बली करिए, नहीं तो आप लिख लिख के साइड में मल्टीप्लाई कर लो। और ट्वेंटी थ्री को करेंगे तो सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन होता है, यहाँ पर टू आ जाएगा, यहाँ पर करेंगे वन आ जाएगा क्योंकि सेवन सेवन फोर्टी नाइन होता है। टू थर्टी फाइव को करेंगे तो सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन, दो बचेगा, फिर ट्वेंटी फाइव बना। अब ट्वेंटी फाइव को डिवाइड करोगे सेवन से तो सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन, रिमाइंडर बचेगा फोर, और फिफ्टीन को करेंगे तो रिमाइंडर बचा वन। अब ये वैल्यूज़ आपकी छोटी छोटी हो गई। अब इन सबको आप आपस में मल्टीप्लाई कर लो। देखो यहाँ से वन आ गया, वन इंटू फोर, फोर हो गया, फोर टू ज़ा एट, एट वन ज़ा एट, एट फोर ज़ा थर्टी टू, थर्टी टू वन ज़ा थर्टी टू। तो आपके पास सबको इकट्ठा करके बन गया थर्टी टू मॉड सेवन। अब थर्टी टू को अगर आप सेवन से डिवाइड करते हो तो सेवन फोर ज़ा ट्वेंटी एट होता है, तो फोर आपके पास रिमाइंडर बचता है, यानी इसका आंसर आ जाएगा फोर। नेक्स्ट क्वेश्चन में कहता है कि what time will it be after one thousand two hundred fifty hours if the present time is nine P M. अगर अभी का समय नाइन पी एम है तो अब से one thousand two hundred fifty hours के बाद कितना टाइम होगा। तो आप निकालो कि one thousand two hundred fifty hours जो होते हैं, अगर हम डेज़ के हिसाब से बात करें तो एक दिन के अंदर कितने आवर्स जो हैं वो उसके इक्वल होंगे। तो उसके लिए आपको क्या करना है, इसका मॉड ट्वेंटी फाइव निकालना है, और सॉरी ट्वेंटी फोर निकालना है, क्योंकि एक दिन के अंदर ट्वेंटी फोर आवर्स होते हैं।
अगर यहाँ पर ए एम पी एम का किस्सा दे रखा हो तो आप मॉड 24 निकालो। अगर सीधा ये बोला हो कि नाइन ओ क्लॉक सेवन ओ क्लॉक तो फिर आप मॉड 12 निकाल लो। अब यहाँ से मॉड 24 निकाल के हम इसकी रिमाइंडर देखते हैं क्या आता है। तो 125 को अगर आप डिवाइड करते हैं 24 से तो 24 पंजे होता है 120, तो यहाँ पर बचेगा दो, तो यानी ये जो होता है ये टू आवर्स के इक्वल होगा। ठीक है, one two five zero hours जो है वो एक्चुअली में अगर हम दिन के हिसाब से बात करेंगे तो वो टू आवर्स के इक्वल होगा। और अगर नाइन पी एम के अंदर हम टू आवर्स और ऐड कर देंगे तो जो टाइम होगा वो आ जाएगा हमारे पास इलेवन पी एम। ये हमारा आंसर आएगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट पे चलते हैं। तो क्या था, five raise to power six mod four. अगर फाइव की पावर सिक्स को आपको डिवाइड करना पड़े फोर से तो उसका रिमाइंडर क्या आएगा, तो एक्चुअली में आपको यही बताना है। अब फाइव की पावर सिक्स को अगर हम कैलकुलेट करना चाहें तो फाइव की power two one twenty five हो गया, फिर उसका स्क्वायर करेंगे, फिर उसकी पावर इस तरह से हम निकालेंगे। तो अब इससे बेटर रहेगा कि हम इसमें मॉड की प्रॉपर्टी यूज़ करें। तो इसमें आपको फाइव की एक छोटी से छोटी पावर ऐसी लेके चलनी है जिसको अगर आप फोर से डिवाइड करो तो रिमाइंडर आपके पास वन आए। कोशिश करना है कि रिमाइंडर वन आए या माइनस वन आए। अगर रिमाइंडर वन या माइनस वन आना पॉसिबल ना हो, वो कब नहीं हो सकता, जब दोनों नंबर इवन होंगे। ठीक है, ये वाला भी इवन होगा, ये वाला भी इवन होगा, तो हो सकता है कि रिमाइंडर आपका वन ना आए। तो उस केस में आपको कोशिश करनी है कि रिमाइंडर छोटे से छोटा रहे। लेकिन यहाँ पर फाइव को अगर हम डिवाइड करेंगे फोर से तो हमारे पास रिमाइंडर आ जाएगा वन। तो इसको हम कांग्रेस मॉडलों में इस तरीके से लिख सकते हैं। फाइव को अगर हमने फोर से डिवाइड किया तो रिमाइंडर आ गया वन। अब इसमें जो एक्सपोनेंट वाली प्रॉपर्टी थी वो हम लगाते हैं, क्योंकि यहाँ पर वन आ गया तो यहाँ फाइव की पावर आप कितनी भी इंक्रीज कर लो कोई फ़र्क यहाँ पर हमें पड़ेगा नहीं। वन की पावर सिक्स करेंगे तो वो वन ही रहेगा। तो यानी यहाँ से हमारे पास रिमाइंडर आएगा वन। अब रिमाइंडर वन आने का मतलब है कि अगर हम five raise to power six mod four की वैल्यू निकालते हैं तो इसका आंसर बना one. Find all the positive integers less than thirty. Thirty से छोटे जितने भी पॉजिटिव इंटीजर्स हैं वो सब हमें निकालने, forming the equivalence class of five four modulo seven. अब इक्विवेलेंस क्लास हमें किसकी बतानी है, फाइव की बनानी है, फोर मॉड सेवन। अब इक्विवेलेंस क्लास में क्या बताया था मैंने, इक्विवेलेंस क्लास में आप जो भी यहाँ पर नंबर होगा उसके अंदर जो मॉड के अंदर नंबर होता है इसको आप एक बार ऐड करेंगे, एक बार सब्ट्रैक्ट करेंगे। तो आप यहाँ, अब यहाँ पर क्योंकि पॉजिटिव नंबर इसने बोला है तो फाइव में अगर मैं ऐड करूँगा सेवन, एक नंबर तो फाइव हो ही गया, ठीक है, दूसरा नंबर निकालेंगे, एक नंबर तो फाइव हो गया, दूसरा नंबर निकालेंगे तो फाइव प्लस सेवन ये आ जाएगा ट्वेल्व। अगला नंबर निकालेंगे ट्वेल्व प्लस सेवन तो ये आ जाएगा नाइनटीन।
और फिर नाइनटीन प्लस सेवन निकालेंगे तो आ जाएगा ट्वेंटी सिक्स। अब ट्वेंटी सिक्स में अगर आप सेवन प्लस करोगे तो थर्टी थ्री चला जाएगा, यानी ये इस नंबर से बड़ा हो जाएगा, तो वहाँ पर नहीं जाना है। अगर हम माइनस करेंगे तो फाइव में से सेवन माइनस करेंगे तो माइनस टू हो जाएगा, तो नंबर उसने पूछा है पॉजिटिव, तो वो भी नहीं लेना है। तो हमारे पास आंसर क्या बनेगा, इसके जो इक्विवेलेंस क्लास मॉड सेवन के हिसाब से बनेगी फाइव, फिर ट्वेल्व, उसके बाद नाइनटीन और उसके बाद ट्वेंटी सिक्स। ये चार नंबर हमारे इसके आंसर आ जाएंगे। उसके बाद नेक्स्ट जो क्वेश्चन है हमारे पास, नेक्स्ट क्वेश्चन में कहता है कि find the addition modulo if A and B are three and eleven. Addition modulo आपको बताना है, ए और बी की वैल्यू जो है थ्री और इलेवन है, तो इसको हम ऐसे लिखेंगे थ्री प्लस एट इलेवन, ठीक है। इस तरीके से लिखा हुआ आपको मिल सकता है या आप ऐसे लिख लें। इसका मतलब क्या हो गया कि हमने थ्री और इलेवन को प्लस करना है और इसका मॉड एट फाइंड करना है। तो इलेवन और प्लस थ्री हो गया फोर्टीन। अब फोर्टीन को अगर आप डिवाइड करोगे एट से तो हमारे पास आएगा एट वन जा एट ही आएगा। फोर्टीन में से एट माइनस करेंगे तो हमारे पास आंसर आ जाएगा सिक्स। तो हमारे पास इसकी जो वैल्यू है थ्री प्लस इलेवन, इसकी वैल्यू आ जाएगी सिक्स। ऐसे यहाँ पर आपको निकालना है सब्ट्रैक्शन मॉडुलो, ए और बी की वैल्यू आपको दी गई। अब यहाँ पर ये बोल नहीं ना, यहाँ पर आपको इसको लिखने के तरीके से समझना है कि आपसे यहाँ पर पूछा गया गया। ए की जगह रखना है आपको सेवनटीन और माइनस का साइन, एम की जगह रखना है थ्री और बी की जगह रखना है थर्टीन। तो इसका मतलब क्या बना, सेवनटीन माइनस थर्टीन मोडुलो थ्री। तो सेवनटीन माइनस थर्टीन करेंगे आएगा फोर, और फोर को अगर आप थ्री से डिवाइड करोगे तो रिमाइंडर बचेगा वन, यानी इसकी जो वैल्यू है वो आ जाएगी one. Apply multiplication modulo on positive integers five and three for modulo twenty five. अब फाइव और थ्री, फाइव और थ्री और कौन सा लेना है, मल्टीप्लिकेशन मॉडुलो, तो मल्टीप्लिकेशन का साइन और किसका मॉडुलो लेना है, ट्वेंटी फाइव का। तो फाइव और थ्री को मल्टीप्लाई आप करेंगे, five into three mod twenty five. अब क्योंकि फाइव और थ्री का मल्टीप्लिकेशन ट्वेंटी फाइव से छोटा ही आएगा तो वही हमारा आंसर रहेगा, क्योंकि इसको आप और डिवाइड तो कर नहीं सकते। तो इसका मतलब हो गया कि हमारे पास इसकी वैल्यू आ गई, इसकी वैल्यू आ गई फिफ्टीन। इसके बाद जो नेक्स्ट टॉपिक है आपके पास वो है एलिगेशन और मिक्सचर। एलिगेशन और मिक्सचर हम कहाँ पर करते हैं, जहाँ पर हमारे पास दो अलग अलग चीज़ें होती हैं और उनको मिक्स करके हम एक मीन प्राइस निकालना चाहते हैं। मान लो एक चीज़ हमारे पास कॉस्टली है और एक चीज़ थोड़ी सी चीपर है और हम चाहते हैं कि एक मीन प्राइस ऐसा आ जाए जिसमें हम उसको ईजिली सेल कर सकें। तो इस तरह का जहाँ भी कंसेप्ट होगा, जहाँ पर एक चीज़ महंगी होगी एक सस्ती होगी और उनको मिक्स करना है, मिक्स करके हमें एक मीन प्राइस निकालना है, तो हमें ये पता लगाना है कि उन दोनों को किस रेशो में मिक्स किया जाए ताकि हमें एक मीन प्राइस उसका मिल सके। या मीन प्राइस निकालना होगा या मीन प्राइस दे रखा होगा, रेशोज आपको निकालनी होगी, इस तरह के क्वेश्चंस इसके अंदर होंगे। तो इसके लिए जो फार्मूला हमारे पास होता है, हम क्या करते हैं, यहाँ पर cost price of cheaper item लिखते हैं, यहाँ पर cost price of dearer item, dearer मतलब जो महंगे वाला आइटम है वो लिखते हैं।
और जो इनका मीन प्राइस होता है उसको यहाँ सेंटर में आप लिखेंगे और यहाँ पर जो वैल्यू आएगी इसको हम एक्स से रिप्रेजेंट करते हैं नॉर्मली। अगर आप इसमें से डी में से एम को माइनस करोगे तो यहाँ पर वैल्यू लिखनी है और एम में से सी को माइनस करोगे तो ये वैल्यू लिखनी है। अब इसमें आपको ये कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है कि अगर हमने यहाँ पर डी लिख दिया तो गलत तो नहीं हो जाएगा, बिल्कुल गलत नहीं होगा। यहाँ पर आप डी लिख सकते हो पहले, यहाँ पर आप सी लिख सकते हो, कोई इसमें दिक्कत नहीं है, ठीक है। अब जब यहाँ पर हम रेशो निकालते हैं, जैसे हमने यहाँ से एक्स, इसको मैं अगर वाई ले लेता हूँ तो यहाँ से एक्स और वाई की रेशो आप देख रहे हो, ये आ रही है हमारे पास डी माइनस एम और एम माइनस सी। तो यहाँ पर जो एम की पोजीशन आप देखो, एम की पोजीशन ऑल्टरनेट पोजीशन है। तो जब आप माइनस करोगे तो माइनस में भी आपको ये परेशान होने की ज़रूरत नहीं है कि हमें इसमें से इसको माइनस करना है, ये याद हमें रखना पड़ेगा, बिल्कुल आपको याद रखने की ज़रूरत नहीं है। आप अगर ने आप बस आपको ये चीज़ ध्यान रखनी है, यहाँ से अगर आप डी माइनस एम ले रहे हो तो यहाँ से एम माइनस सी लेना है। अगर आपने यहाँ से एम माइनस डी ले लिया है तो यहाँ से आपको सी माइनस एम लेना है, ठीक है। अगर यहाँ से आप लिखते हो एम माइनस डी तो यहाँ से लिखना है आपको सी माइनस एम। ये जो एम होना चाहिए ये इधर ऐसी पोजीशन, क्रॉस पोजीशन पे होना चाहिए, चाहे इधर हो चाहे इधर हो, चाहे आप पहले लिखो चाहे आप बाद में लिखो। तो यानी ये भी कोई प्रॉब्लम नहीं है कि आपने जो कॉस्टली जो अमाउंट है वो इधर लिख दिया है, चीपर वाला उधर लिख दिया है, उससे भी कोई प्रॉब्लम नहीं। ऐसे भी कोई प्रॉब्लम नहीं है कि आप किस में से किसको पहले माइनस कर रहे हो, उससे भी कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। बस आपको चीज़ें ये ध्यान रखनी है कि अगर यहाँ पर आपके पास कॉस्ट केजी में है तो यहाँ पर भी केजी में होनी चाहिए, यूनिट उसकी मतलब सेम होनी चाहिए, और यहाँ पर सेम टाइप ऑफ यूनिट होनी चाहिए। मतलब यहाँ पर अगर कॉस्ट प्राइस आप लिख रहे हो तो वहाँ पर भी कॉस्ट प्राइस ही होना चाहिए। ऐसा ना हो कि यहाँ तो कॉस्ट प्राइस लिख दिया आपने, वहाँ पर सेलिंग प्राइस लिख दिया, ऐसा नहीं करना। या तो दोनों में सेलिंग हो या दोनों में कॉस्ट हो या दोनों में परसेंटेज हो, ठीक है, या दोनों में लीटर हो, कुछ भी हो, लेकिन यूनिट उसकी एक जैसी होनी चाहिए और सेम टाइप ऑफ यूनिट होनी चाहिए। तो ये चीज़ें बस आपको ध्यान में रखनी है। इस तरह से फ्रेमिंग करोगे आप क्वेश्चन में, फ्रेमिंग करने के बाद उसको ईजिली हम सॉल्व कर सकते हैं। अब इसमें एक क्वेश्चन होता है रिपीटेड डाइल्यूशन का। अब हमारे सिलेबस में रिपीटेड डाइल्यूशन के बारे में ऐसा कुछ खास दिया नहीं है कि रिपीटेड डाइल्यूशन भी हमारे सिलेबस में इंक्लूड है, लेकिन फिर भी अगर आप सेफ साइड चाहते हैं तो आप इसको भी कर लें। इसके अंदर क्या होता है कि जब आप रिपीटेड डाइल्यूशन करते हो, मतलब एक चीज़ के अंदर आप बार बार कोई चीज़ डालते हो, जैसे मान लो मिल्क हमारे पास है, मिल्क के अंदर आप एक पानी डालोगे, ठीक है, पहले एक बार पानी डाला आपने तो उससे क्या होगा, जो मिल्क की जो क्वांटिटी है इन टर्म ऑफ रेशो वो कम हो जाएगी। फिर आपने मान लो वहाँ से कुछ लीटर निकाल दिया दूध और उसके अंदर फिर उतना लीटर पानी डाल दिया, तो ये प्रोसेस आप जितनी बार करोगे उतनी बार डाइल्यूशन होता जाएगा। तो ये जो आप प्रोसेस करोगे उसके हिसाब से ये डाइल्यूशन करने के बाद आपके पास जो क्वांटिटी है ओरिजिनली कितनी बचती है, ये हमें निकालने के लिए फार्मूला यूज़ करना है। एक्स, एक्स मतलब जो ओरिजिनल क्वांटिटी है, one minus Y upon X, Y मतलब जो आपने उसमें से निकाला है, कितना लीटर निकाला, एक लीटर, दो लीटर, तीन लीटर जो भी होगा वो ऊपर रखना है, one minus Y upon X raise to power N. और एन का मतलब क्या है यहाँ पर कि आपने कितनी बार उसमें डाइल्यूशन किया है, आपने एक बार किया है, दो बार किया है, तीन बार किया है, ठीक है, ये आपको डाइल्यूशन उसी हिसाब से देखना है। तो अब इसका जो क्वेश्चन है वो हम समझ लेते हैं एक बार।
यहाँ क्वेश्चन में कहता है कि एक रिटेलर है, इसके पास 250 केजी ऑफ राइस है, a part of which he sell at 10% profit, the remaining quantity of rice is a low quality rice and he sold at a 5% loss. मतलब जो 250 केजी राइस है उसमें से एक पार्ट तो वो प्रॉफिट पर बेच रहा है और एक पार्ट लॉस पर बेच रहा है, तो ओवरऑल उसको प्रॉफिट होता है 7% का। तो find the quantity of rice sold at 5% loss. तो जो उसने 5% लॉस पर क्वांटिटी बेची है राइस की, वो कितनी बेची है ये आपको फाइंड करना है। तो हम पहले क्या करते हैं, हमने जो पहली क्वांटिटी ऑफ राइस है जो अच्छी क्वालिटी है वो 10% के प्रॉफिट पर बेची, तो यहाँ 10% आप यहाँ पर लिख लो, और जो आपने लो क्वालिटी राइस है उसको 5% के लॉस पर बेचा है, लॉस पर बेचा है तो 5 नहीं लिखना, खाली माइनस फाइव लिखना है क्योंकि यहाँ पर लॉस हो रहा है। ओवरऑल जो इन दोनों का मीन आपके पास आ रहा है वो 7% का प्रॉफिट आ रहा है, तो 7% आप यहाँ पर लिखेंगे। अब यहाँ से ये कितना हमने राइस लिया और ये कितना राइस लिया ये आपको फाइंड करना है। तो एक्स अपॉन वाई की वैल्यू अगर हम निकालेंगे तो ये आ जाएगी यहाँ से, अगर मैं इसमें से इसको माइनस करूँ according to formula D minus M करेंगे तो माइनस फाइव माइनस सेवन, तो यहाँ पर करेंगे सेवन माइनस टेन। आप जैसे मर्जी करो, बस ये जो पोजीशन है ध्यान रखना क्रॉस पोजीशन पे रखना है। तो एक्स अपॉन वाई की वैल्यू आ गई माइनस ट्वेल्व अपॉन में माइनस थ्री, इससे कैंसिल हो गया, यहाँ से रेशो आ गई आपके पास, रेशो आ गई फोर रेशो वन। इसका मतलब है एक्स अगर 4 किलो है तो वाई 1 किलो है, ये मतलब हो गया। अब ये पूछ रहा है कि जो लो क्वालिटी राइस है यानी जो 5% लॉस पर बेचा है वो आपने कितनी क्वांटिटी बेची है, तो quantity of low, quantity of low quality rice, low quality rice sold कितनी बेची है आपने। आपके पास जो लो क्वालिटी राइस है मिक्सचर के अंदर उसकी रेशो है 1, और टोटल अगर रेशो का देखेंगे तो वो तो है 5, इन टू में टोटल क्वांटिटी ऑफ राइस आपके पास था कितना, टोटल क्वांटिटी था आपके पास 250, तो 250 से आप इसको मल्टीप्लाई कर देंगे, आंसर आ जाएगा 50 के जी ऑफ राइस जो आपने 5% के लॉस पर बेचा है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पे अगर हम चलें तो इसमें कहता है कि एक कंटेनर है जिसके अंदर 40 लीटर मिल्क है। From this container 4 litre milk was taken out and replace with water. 4 litre हमने उसमें से मिल्क निकाल लिया और उसको हमने रिप्लेस कर दिया वाटर से। This process was repeated further 2 more times. इस प्रोसेस को हमने 2 बार और किया। तो how much milk is there in the container now, अब उस कंटेनर के अंदर कितना मिल्क रह गया। तो ओरिजिनली क्वांटिटी कितनी थी आपके पास 40, तो एक्स हो गया आपके पास 40। कितना लीटर आपने निकाला 4, तो वाई की वैल्यू हो गई 4। अब कितनी बार करा आपने, एक प्रोसेस तो ये दे रखा था, फिर करा कि 2 मोर टाइम्स और करा, यानी टोटल मिलाकर एन हो गया 3। तो आपके पास अकॉर्डिंग टू फार्मूला क्या बना, फार्मूला था हमारे पास x one minus y upon x की पावर 3। तो एक्स हो गया आपके पास 40, 4 लीटर आपने निकाला है 40 में से 3 बार, तो टेन माइनस वन यहाँ आ जाएगा नाइन अपॉन टेन। नाइन का अगर हम क्यूब करेंगे तो ये आएगा सेवन टू नाइन, टेन का क्यूब करेंगे तो आएगा वन थाउजेंड। जीरो से जीरो काट लो बस, और काटने की ज़रूरत नहीं कि पूरा पूरा तो कटेगा नहीं। फोर नाइन जा थर्टी सिक्स, फोर टू जा एट और थ्री इलेवन, और फोर सेवन जा ट्वेंटी एट, ट्वेंटी एट और वन ट्वेंटी नाइन। हंड्रेड से डिवाइड करेंगे तो दो प्लेस के बाद आपको डेसिमल लगा देना है, यानी ट्वेंटी नाइन पॉइंट सिक्सटीन लीटर ये आपके पास मिल्क की उसके अंदर क्वांटिटी रह गई। तो इस तरह से आप उसको डाइल्यूट कर सकते हैं। इसके बाद जो नेक्स्ट टॉपिक है आपका वो है बोट्स एंड स्ट्रीम्स। अब बोट्स एंड स्ट्रीम्स में क्योंकि ये क्वांटिटिव मैथ्स है तो इसमें आपको जो क्वेश्चंस मिलेंगे ज़्यादातर उन सभी के अंदर ऐसा होगा कि आने और जाने का जो डिस्टेंस है ना वो इक्वल होगा। तो उसके लिए कुछ फार्मूलाज हैं जो आप याद रखोगे तो आपको बड़े इजीली आप क्वेश्चन को कर पाओगे। फार्मूलाज बस आपको याद करने पड़ेंगे। अब यहाँ पर एक तो आपको टर्म्स पहले समझ लेने की क्या टर्म्स को हम क्या ले रहे हैं। जैसे यहाँ पर एक्स को हम ले रहे हैं, एक्स क्या है यहाँ पर speed of boat in still water, और वाई है यहाँ पर boat of speed of stream, यानी स्पीड ऑफ करंट कह करंट ऑफ वाटर कह सकते हो, ठीक है, यानी पानी का जो बहाव होता है उसकी स्पीड। और टी वन का मतलब है यहाँ पर time taken by down stream. अगर आप डाउन स्ट्रीम जा रहे हो, डाउन स्ट्रीम का मतलब होता है कि जिस तरफ पानी का फ्लो है अगर आप उसी तरफ जा रहे हो तो उसको बोलते हैं डाउन स्ट्रीम। तो उसमें जो टाइम आपको लगेगा वो है टी वन। और अगर आप अप स्ट्रीम जा रहे हो मतलब पानी के विपरीत जा रहे हो, पानी अगर इधर जा रहा है और आप इधर आ रहे हो तो इसका मतलब उसको बोलते हैं अप स्ट्रीम। उसमें जो टाइम लगेगा उसको लिया हुआ है यहाँ पर T two. And down stream speed will be U and up stream speed will be V. तो डाउन स्ट्रीम की स्पीड है वो you consider करेंगे, you kilometre per hour, और अप स्ट्रीम स्पीड है उसको मानेंगे वी। तो यहाँ पर जो सबसे पहला फार्मूला है उसमें डाउन स्ट्रीम स्पीड हम कैसे निकालेंगे, उसके लिए क्या करना है आपको, जो बोट की स्पीड है और स्ट्रीम की स्पीड है यानी पानी की स्पीड है और बोट की स्पीड है, दोनों को ऐड कर देंगे तो डाउन स्ट्रीम स्पीड आ जाएगी, और अप स्ट्रीम में आपको माइनस कर देना है एक्स माइनस वाई। अगर इन्हीं दोनों फार्मूले को इन्हीं दोनों फार्मूले को अगर आप सिंप्लीफाई करते हो, एलिमिनेशन मेथड लगाकर दोनों को सॉल्व करते हो, तो आपके पास x की वैल्यू आ जाएगी। X मतलब speed of boat in still water, x equals to u plus v upon में टू, और y की वैल्यू आ जाएगी u माइनस वी अपॉन में टू। नेक्स्ट कंडीशन में कहता है कि when the distance covered by the boat in down stream is same as the distance covered by the boat up stream, यानी आने और जाने का जो डिस्टेंस है वो अगर बराबर है तो टी टू अपॉन में टी वन, यानी जो डाउन अप स्ट्रीम में टाइम लगा है और जो डाउन स्ट्रीम में टाइम लगा है उन दोनों की रेशियो अगर आप निकालेंगे तो आएगी x प्लस वाई अपॉन में x माइनस वाई। अगर आप एवरेज स्पीड निकालना चाहते हैं कि आप गए वापस आए तो उसमें जो आपकी एवरेज स्पीड लगी वो कितनी होगी, इसके लिए फार्मूला होता है x plus y into x minus y upon में एक्स, या आप इसको सिंपली ऐसे भी लिख सकते हो x square minus y square upon में एक्स।
ये हो गया एवरेज स्पीड का फार्मूला। अगर आप डिस्टेंस निकालना चाहते हो कि आप एक पर्टिकुलर डिस्टेंस तक गए और वहाँ से वापस आए, तो उसके लिए डिस्टेंस के दो फार्मूले हमारे पास, एक फार्मूला ये है, एक फार्मूला ये है। दोनों अगर देखोगे तो बिल्कुल सिमिलर से फार्मूले हैं। यहाँ पर टी इंटू में x square minus y square upon में टू एक्स है, यहाँ पर t into x square minus y square upon में टू वाई है। बस फार्मूले में डिफरेंस इतना है, डिनोमिनेटर में यहाँ एक्स है और यहाँ पर वाई है। तो आपको पता कैसे चलेगा कि कौन सा फार्मूला आपको लगाना चाहिए। तो अगर आप जब डिस्टेंस आप कवर करते हो, जब आपको आने और जाने दोनों का डिस्टेंस दे, दोनों का टाइम दे रखा हो, तो टी यहाँ पर क्या है, आने का और जाने का दोनों का टाइम का सम। तो वो कहेगा कि क्वेश्चन में आप दस किलोमीटर तक गए और फिर आप वापस आ गए, या फिर राउंड ट्रिप वर्ड यूज़ करेगा। राउंड ट्रिप का मतलब भी होता है कि एक जगह जाओगे आप फिर वहाँ से वापस आओगे। तो उन दोनों का जो सम आपको दे रखा होगा, दोनों के टाइम का सम, तो वो यहाँ पर टी लिया गया है। और इसमें टी जो लिया गया है उसमें आने और जाने के टाइम का डिफरेंस है। तो T two minus T one, T two पहले इसलिए लिया है क्योंकि जो अप स्ट्रीम है उसमें टाइम ज़्यादा लगेगा और जो डाउन स्ट्रीम है उसमें टाइम कम लगेगा। तो जब आने और जाने के टाइम का डिफरेंस दिया होगा तो नीचे वाला फार्मूला लगाओ, और जब आने और जाने के टाइम का टोटल दे रखा हो तो आप ऊपर वाला फार्मूला लगाओ। इस तरह आपको पता चलेगा कि दोनों में से कौन सा फार्मूला आपको लगाना चाहिए। अगर हम क्वेश्चन की बात करें तो यहाँ पर कहता है कि a man rows 15 kilometre upstream and 25 kilometre downstream in 5 hours each time. यानी वो जो अपस्ट्रीम में जो डिस्टेंस ट्रैवल करता है 15 किलोमीटर का, उसमें 5 घंटे लगते हैं। यानी जो अपस्ट्रीम की स्पीड है वो कितनी आ जाएगी, डिस्टेंस अपॉन में टाइम, तो 3 किलोमीटर पर आवर आ गई। ठीक है, अपस्ट्रीम को डिनोट करेंगे वी से। और जो डाउन स्ट्रीम है वो 25 किलोमीटर का डिस्टेंस ट्रैवल करता है, तो यू की वैल्यू कितनी आ जाएगी, टाइम इसमें भी 5 घंटे लगता है, तो यू की वैल्यू आ गई आपके पास 5 किलोमीटर पर आवर। अब कहता है कि what is the speed of current, speed of current मतलब वाई, तो वाई की वैल्यू निकालने का फार्मूला था हमारे पास एक, u minus v, u minus v upon में टू। तो यू की जगह रखेंगे आप 5, वी की जगह रखेंगे 3 डिवाइडेड बाय 2, यानी यहाँ से आ जाएगा 2 अपॉन टू, तो ये आ जाएगा आपके पास 1 किलोमीटर पर आवर। तो ये हो जाएगी स्पीड ऑफ करंट, यानी जो पानी का फ्लो होगा उसकी स्पीड आएगी 1 kilometre per hour. Next question में कहता है कि person can row a boat 5 kilometre an hour in still water. एक आदमी जो है स्टिल वाटर के अंदर 5 किलोमीटर एक घंटे के अंदर चलता है, मतलब एक्स की जो वैल्यू आ गई वो आ गई 5 kilometre per hour. It takes him thrice as long to row up, uh, upstream as to row downstream. वो कह रहा है कि जो वो अप स्ट्रीम जाता है तो उसको डाउन स्ट्रीम के मुकाबले 3 गुना ज़्यादा टाइम लगता है। तो अगर हम टी वन की वैल्यू, टी वन मतलब जो डाउन स्ट्रीम का टाइम है उसको हम ले लेते हैं, मान लो एक्स आवर्स, एक्स तो यहाँ पर ले रखा है तो आप इसको ले लो के।
ठीक, आपको डाउन स्ट्रीम में के आवर्स लगते हैं और तो आपको अप स्ट्रीम में कितना टाइम लगेगा, इसका थ्री टाइम्स लगना, यानी थ्री के आवर्स। तो आपको बताना है find the rate at which the stream is flowing, तो वाई की वैल्यू आपको बतानी है। तो इसमें हमने एक फार्मूला भी पढ़ा था कि टी टू अपॉन में टी वन ये होता है एक्स प्लस वाई अपॉन में एक्स माइनस वाई। ठीक है, ये वाला फार्मूला हमने पढ़ा था इसमें, ये टी टू अपॉन में T one x plus Y upon में एक्स माइनस वाई। अब यहाँ पर आपको वाई की वैल्यू निकालनी है, एक्स माइनस वाई। अब यहाँ पर आपको टी टू की वैल्यू पुट करनी है थ्री के, टी वन की वैल्यू पुट करनी है के, एक्स की वैल्यू आ गई फाइव, यहाँ पर आ गया वाई, इधर आ गया फाइव माइनस वाई। इससे कैंसिल, क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन माइनस थ्री वाई, इधर से आ जाएगा फाइव प्लस में वाई। इसको इधर लेके जाओ, फाइव को इधर लाके माइनस कर दो तो ये आ जाएगा टेन इक्वल्स टू में फोर वाई। तो वाई की वैल्यू आ जाएगी टेन अपॉन में फोर, यानी two point five, two point five kilometre per hour. तो यहाँ पर स्पीड ऑफ करंट या स्पीड ऑफ स्ट्रीम जो है वो आ जाएगा two point five kilometre per hour. उसके बाद अगर नेक्स्ट टॉपिक की बात करें, ये टॉपिक है हमारे पास पाइप एंड सिस्टर्न। अब पाइप और सिस्टर्न के अंदर क्या कंसेप्ट काम करता है, इसमें कोई फार्मूला आपको अलग से स्पेशली याद नहीं करना। इसमें बस आपको ये ध्यान रखना है कि जब भी पाइप और सिस्टर्न के क्वेश्चन करोगे या वर्क टाइम के जो भी आप क्वेश्चन करते हो तो उसमें आपको हमेशा वन यूनिट ऑफ टाइम की वैल्यू निकालनी होती है कि एक घंटे के अंदर कितना काम किया गया या एक मिनट के अंदर कितना काम किया गया या एक सेकंड के अंदर कितना काम किया गया, जो भी यूनिट आपको उसमें दे रखी होगी। अब यहाँ पर पाइप दो तरीके के होंगे, एक इनलेट होगा, एक आउटलेट होगा। इनलेट जो होगा वो क्या करेगा, पानी को भरता है, और आउटलेट क्या करता है, पानी को खाली करता है। तो अगर वो दोनों इकट्ठे चलेंगे, एक तरफ से पानी भर रहा है, एक तरफ से पानी खाली हो रहा है, अब वो डिपेंड करेगा कि किसका टाइम आपको ज़्यादा दिया गया, उसके हिसाब से हमें निकालना पड़ेगा कि टैंक खाली हो रहा है या टैंक भर रहा है। ठीक है, तो अब यहाँ पर यही सारा चीज़ें यहाँ पर लिखी गई हैं और क्वेश्चन हम करते हैं, क्वेश्चन में आपको सब कुछ समझ में आ जाएगा। दो टैप है, तीन टैप है, कुछ भी है। अब यहाँ पर कहता है कि two pipes can fill a cistern in eight and twelve hour respectively. दो पाइप हैं, इसको एक, एक एट आवर्स में भरता है, दूसरा ट्वेल्व आवर्स के अंदर भरता है। The pipes are open simultaneously and it takes twelve minutes more to fill the cistern due to leakage. अब क्योंकि लीकेज हो रही है, लीकेज होने की वजह से इसको बारह मिनट का टाइम एक्स्ट्रा लग जाता है उसको टैंक को फिल करने में। If the cistern is full, अगर सिस्टर्न पूरा फुल है तो what will be the time taken by the leakage to empty it. तो वो लीकेज होगी इस पूरे टैंक को कितने टाइम के अंदर खाली करेगी। तो हम मान लेते हैं कि जो लीकेज है, let the time taken by leakage, taken by leakage be x hours to empty a tank.
यानी एक घंटे के अंदर वो कितना पार्ट खाली करेगी, part of the tank emptied in one hour. तो वन आवर के अंदर इसने इतना टैंक खाली कर दिया। अब जो दो टैप आपको स्टार्टिंग में दे रखे हैं, एक एट आवर्स के अंदर फिल कर रहा है, दूसरा ट्वेल्व आवर्स के अंदर फिल कर रहा है, तो उन दोनों का अगर आप निकालोगे part of the tank, part of the tank filled by pipe A in one hour, तो यह आ जाएगा वन अपॉन एट टैंक। एमसीक्यू आएगा तो इतना सारा कुछ लिखने की ज़रूरत नहीं है, फटाफट फटाफट लिख के बस सॉल्व कर देना। सब्जेक्टिव आएगा तो आपको फिर दिखाना पड़ेगा थोड़ा। यह आ जाएगा वन अपॉन ट्वेल्व टैंक। अब अब इसने क्वेश्चन में हमें दिया हुआ है कि अगर ये लीकेज भी साथ साथ चलेगी तो उसको बारह मिनट एक्स्ट्रा लगेंगे इस टैंक को फिल करने में। तो हम पहले ये निकाल लेते हैं कि अगर ये लीकेज ना होती तो उसको टाइम कितना लगता है, यानी जो टैप ये दोनों हैं ये दोनों मिलकर कितनी देर के अंदर इसको फिल कर दे। तो part of the tank filled by A and B in one hour, तो ये निकाल लिया हमने वन अपॉन एट प्लस में वन अपॉन ट्वेल्व। एलसीएम लेंगे ट्वेंटी फोर आएगा, यहाँ आ जाएगा थ्री प्लस में टू, यानी फाइव अपॉन ट्वेंटी फोर। इतना टैंक ये फिल कर दे एक घंटे के अंदर, ठीक है। यानी टाइम कितना लगता है इनको, टाइम टेकन, इनको टाइम लगता, टाइम निकालने के लिए रेसिप्रोकल कर देंगे ट्वेंटी फोर अपॉन फाइव। अब इसको अगर आप फ्रैक्शन में लिखोगे तो फाइव फोर ज़ा twenty, four upon five, four and four upon five hours. इसको आप कर लो मिनट में कन्वर्ट, तो फोर आवर्स तो कंप्लीट हो जाएगा। और यहाँ से इसको साठ से मल्टीप्लाई करेंगे, बारह पे कटेगा, बारह चौक अड़तालीस, यानी इतने घंटे इसको लगते अगर ये दोनों पाइप चल रहे होते, लीकेज ना चल रही होती। लेकिन अब लीकेज चल रही है तो लीकेज क्या करेगी, बारह मिनट एक्स्ट्रा टाइम ले रही है। तो बारह मिनट अगर हम इसमें ऐड कर दें, फोर्टी एट आवर्स लिख दिया, गलत मिनट लिखना है यहाँ पर, तो अब इसके अंदर अगर आप बारह मिनट ऐड कर दो, ठीक है, if leakage is there then total time taken, तो टोटल टाइम कितना लेंगे, फोर आवर्स फोर्टी एट मिनट के अंदर अगर आप बारह मिनट ऐड करोगे तो पूरे पाँच घंटे हो जाएंगे, ठीक है। अब यहाँ से रिलेशन हम बनाते हैं एक्स की वैल्यू निकालने के लिए। इसने एक घंटे के अंदर इतना टैंक भरा और इसने एक घंटे के अंदर इतना टैंक भरा और इसने एक घंटे के अंदर इतना खाली करा, टोटल मिलाकर एक घंटे के अंदर इतना टैंक भरा गया। अब यहाँ से आप एक्स की वैल्यू निकालोगे तो इसको आप इधर ले जाओ, इसको इधर ले आओ, तो one upon eight, one upon twelve minus one upon five equals to one upon x. इसका एलसीएम आएगा वन ट्वेंटी, ठीक है। आठ से इसको डिवाइड करोगे तो पंद्रह आ गया, बारह से करोगे तो दस आएगा और फिर माइनस का साइन ये आ जाएगा ट्वेंटी फोर। तो पंद्रह दस पच्चीस माइनस चौबीस यानी एक आ गया, तो ये आ जाएगा one upon one twenty equals to one upon x. तो यानी एक्स की वैल्यू आ गई वन ट्वेंटी। तो लीकेज होगी इस पूरे टैंक को वन ट्वेंटी आवर्स के अंदर खाली करेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन में कहता है कि एक सिस्टम है जो कि can be filled by two pipes A and B in twelve minutes and fifteen minutes and the tap C can empty the full tank in twenty minutes. If the tap C is opened five minute after the pipe A and B are opened, find when the cistern becomes full. जो टैप सी है उसको हमने पाँच मिनट के बाद खोला और पाँच मिनट के बाद खोल के फिर आपको ये बताना है कि टोटल कितना टाइम लगा उस सिस्टम को फिल करने में। तो अब इसके अंदर आप क्या करोगे, आप ये निकाल लो कि पहले पाँच मिनट के अंदर जब तक टैप सी नहीं खुला था तब तक हमने उस टैंक का कितना पार्ट भर दिया था। तो उसके लिए हम यहाँ पर इनका एक एक मिनट का काम निकाल लेते हैं। ठीक है, part of the tank, part of tank filled by A and B in one minute. तो वन मिनट का काम निकालोगे तो इसका वन मिनट का काम है वन अपॉन ट्वेल्व, इसका वन मिनट का काम है वन अपॉन फिफ्टीन। अब हमें काम चाहिए पाँच मिनट का, क्योंकि पाँच मिनट के बाद हमें सी को खोलना है। तो part of the tank filled by A and B in five minute, तो इसको आपको मल्टीप्लाई कर देना फाइव से। इधर आप एलसीएम ले लोगे, बारह और पंद्रह का एलसीएम आ जाएगा साठ, पाँच से इसको काट दो, नाइन अपॉन ट्वेल्व यानी थ्री अपॉन फोर, यानी उस टैंक का थ्री अपॉन फोर पार्ट जो है वो आपने पाँच मिनट के अंदर फिल कर दिया है। अब कितना पार्ट रह गया आपके पास जो रिमेनिंग आपको भरना है, रिमेनिंग पार्ट। टोटल रेशो के अंदर हम जाते हैं तो टोटल वन होता है, उसमें से थ्री बाय फोर हमने भर दिया तो हमें सिर्फ वन बाय फोर टैंक और भरना है। अब लेकिन जो वन बाय फोर टैंक रह गया ना, उसके रहने पर हमने पाइप सी को खोल दिया है। अब पाइप सी भी चल रहा है, अब ए बी सी अगर तीनों चलेंगे तो उनका टाइम कितना लगेगा एक मिनट के अंदर। तो part of the tank, part of tank filled by A B and C. तो ये आ गया आपके पास, ए ने इत-, एक मिनट में इतना भरा, बी ने एक मिनट में इतना भरा और सी ने एक मिनट के अंदर, उसको टाइम लगता है बीस मिनट, तो सी ने इतनी देर में खाली कर दिया। तो अब यहाँ पर एलसीएम लेंगे सिक्सटी आएगा, तो पाँच चार नौ, नौ में से तीन गए छः, यानी आ गया वन अपॉन टेन। तो अब इन्हीं को अगर एक टैंक पूरा भरना है तो यहाँ पर एक घंटे एक मिनट के अंदर इतना टैंक भर रहे हैं, तो एक घंटे के अंदर ये मतलब टोटल अगर ये पूरे एक टैंक भरना चाहते हैं तो उसको कितना टाइम लगेगा। तो time taken by, time taken by A B C आ, कितना आ जाएगा, टेन मिनट। इसका रेसिप्रोकल कर देंगे जब भी टाइम निकालेंगे तो ये जो नंबर आएगा यहाँ पर उसको रेसिप्रोकल करेंगे तो टेन मिनट के अंदर ये पूरा टैंक फिल कर सकते हैं। लेकिन अब हमें पूरा टैंक तो फिल करना नहीं है, हमें सिर्फ कितना करना है, वन बाय फोर बच रहा था, तो time taken by A B C to fill one by four tank. ठीक है, ये पूरे टैंक का टाइम था, तो इस पूरे टैंक के टाइम को वन बाय फोर से आप मल्टीप्लाई कर दो तो टू पॉइंट फाइव मिनट। तो पहले कितने मिनट लग रहे थे, पाँच मिनट तक वो दोनों चले थे, उसके बाद फिर टू पॉइंट फाइव मिनट और लगेंगे, यानी टोटल मिलाकर seven point five minute. Total time five plus two point five, या आप इसको लिख सकते हो two minute and thirty seconds, तो यानी सात मिनट और थर्टी सेकेंड ये टाइम आएगा जब इस टैंक को आप पूरा फिल कर सकते हो। उसके बाद जो नेक्स्ट कंसेप्ट है हमारा वो है रेसेज एंड गेम्स। अब रेसेज एंड गेम्स के अंदर क्या होता है, यहाँ पर कुछ टर्म्स आपको ध्यान रखनी है। एक तो स्टार्टिंग पॉइंट, तो जहाँ से ये रेस स्टार्ट होगी, फिनिश पॉइंट या विनिंग पॉइंट या गोल, इसका मतलब जहाँ पर रेस ख़त्म होगी। विनर जो जीता है, डेड हीट। डेड हीट का मतलब होता है कि जब जितने भी पार्टिसिपेंट्स हैं वो सेम टाइम के अंदर ही अगर रेस पूरा करते हैं तो कोई विनर नहीं बना, तो इसका मतलब वो डेड हीट होती है। अब यहाँ पर ये कहता है कि अगर दो पार्टिसिपेंट्स हैं ए और बी, और इसमें कहता है कि A gives B a start of A gives B a start of X metre, A B को एक्स मीटर का स्टार्ट दे रहा है। इसका मतलब ये हुआ कि ए ने बी को बोला कि आप एक्स मीटर आगे खड़े हो जाओ, तो जब ए को डिस्टेंस कवर करना होगा पूरी रेस जीतने के लिए तो उसको तो एक्स मीटर का करना है, लेकिन एक्स मीटर का नहीं है, मान लो अगर सौ मीटर की रेस है तो सौ मीटर का करना है, और बी को जो डिस्टेंस कवर करना है वो उससे एक्स मीटर कम करना है, यानी हंड्रेड माइनस एक्स करना है अगर बी को वो रेस जीतनी है तो। और अगर ऐसे लिखा हो कि A beats B by X metre, तो इसका मतलब ए ने बी को एक्स मीटर से बीट किया, यानी ए ने रेस पूरी कर ली, तब तक बी जो है उससे एक्स मीटर पीछे है, इसका मतलब ये हुआ। अगर गेम्स वाले क्वेश्चन होते हैं तो उसमें जो वर्ड्स ऐसे लिखे होते हैं कि उसमें लिखा होगा यहाँ पर कि A beat B by thirty minute thirty point, या फिर A can give thirty point to B. इसका मतलब होता है कि अगर मान लो साठ पॉइंट का गेम है और ए बी ए ने बी को तीस पॉइंट से बीट किया, तो इसका मतलब ए के तो पूरे साठ पॉइंट हो चुके हैं और बी से वो तीस पॉइंट आगे है, यानी बी उससे तीस पॉइंट पीछे है, यानी तीस ही पॉइंट उसके बने अगर साठ पॉइंट का गेम है। अगर ये गेम सौ पॉइंट का होगा तो ए के तो पूरे सौ पॉइंट हो गए और बी के सेवेंटी पॉइंट है, यानी वो उससे तीस पॉइंट पीछे है। इन लाइंस का मतलब ये होता है। ठीक है, अगर हम क्वेश्चंस की बात करें इसमें तो ये कहता है कि in one thousand metre race A B and C get the gold, silver and bronze medal respectively. A beats B by hundred metre and B beats C by hundred metre, then by how many metres does A beat C. तो इस तरह का जब क्वेश्चन आता है जिसमें ये तीन लोगों के बारे में बताता है तो उसमें आप रेशो वाले तरीके से करो तो वो आसान पड़ेगा। ए ने बी को 100 मीटर से बीट किया, तो इसका मतलब ये हुआ कि अगर ए का डिस्टेंस पूरा 1000 था तो बी का डिस्टेंस तब तक 900 मीटर था, और बी ने सी को बीट किया 100 मीटर से, तो इसका मतलब ये हुआ कि अगर बी ने 1000 मीटर का डिस्टेंस कवर किया, यानी रेस तो वो तभी जीतेगा ना जब 1000 करेगा, तो सी से वो 100 मीटर आगे, यानी सी का डिस्टेंस 900 है। तो अब हमें बताना है कि जो ए और सी है, ए ने सी को किसने कितने मार्जिन से बीट किया, यानी ए ने जब रेस कंप्लीट करी थी तो उस समय सी कहाँ पर था। तो उसके लिए हम ए और सी को कंपेयर करेंगे, यानी उसके लिए आपको वैल्यू ऐसे निकालनी है, ए अपॉन बी इंटू में बी अपॉन सी। तो ए अपॉन बी की वैल्यू ये आ गई और बी अपॉन सी, बी की वैल्यू आपके पास है वन थाउजेंड अपॉन में नाइन हंड्रेड। अब हमें ए और सी को कंपेयर करना है, तो ए का जो डिस्टेंस है वो वन थाउजेंड मीटर रखना है। तो ये वन थाउजेंड मीटर जो है ना, इसको तो आप एज इट इज़ रहने दो, इसको बाकियों को सॉल्व करो। तो यहाँ से दो जीरो ये कैंसिल हो गई, एक जीरो इससे कैंसिल हो गई। तो ए का अगर डिस्टेंस वन थाउजेंड मीटर था, मतलब रेस कंप्लीट हो गई थी, तब तक बी ने नाइन नाइन जा एटी वन यानी एट हंड्रेड टेन मीटर का डिस्टेंस किया था, यानी ए ने बी को बीट किया, A beat C, A beat C by one thousand minus eight one zero metres, यानी कितना हो जाएगा वन नाइन्टी मीटर्स। तो ए ने बी को वन नाइन्टी मीटर के डिस्टेंस से बीट किया। तो नेक्स्ट क्वेश्चन में कहता है Priya can run one kilometre in three minute and ten second and Preeti can cover the same distance in three minute and twenty seconds. तो by what distance can Priya beat Preeti. तो यहाँ पर आप टाइम निकाल लो, time taken by Priya, time taken by Priya. अब ये टाइम आपको दिया हुआ है मिनट और सेकंड में, तो उसको एक ही यूनिट में कन्वर्ट कर लो, सारा सेकंड्स में कर लो। तो थ्री मिनट टेन सेकंड्स का मतलब, थ्री मिनट का मतलब तो हो गया वन एटी सेकेंड्स, और टेन मिनट टेन सेकेंड और ऐड करेंगे तो कितना बन जाएगा वन नाइन्टी सेकेंड्स। और टाइम टेकन बाय क्या नाम है दूसरे का, प्रीति। प्रीति को टाइम लगा कितना, थ्री मिनट ट्वेंटी सेकेंड्स, मतलब टू टू हंड्रेड सेकेंड्स हो गया। यानी दोनों के टाइम में दस सेकेंड का डिफरेंस है, ठीक है। डिफ, टाइम डिफरेंस कितना है, टाइम डिफरेंस है 10 सेकेंड। तो आपको बस ये 10 सेकंड के टाइम डिफरेंस के हिसाब से बताना है कि प्रीति ने जो डिस्टेंस कवर किया था वो कितना था और प्रिया ने जो डिस्टेंस कवर किया था वो कितना था, ताकि आपको पता ये चल जाए कि किसने, प्रीति ने, प्रिया ने प्रीति को कितने डिस्टेंस से हराया। तो हम ये निकाल लेते हैं कि प्रीति इस 10 सेकंड के भीतर कितना डिस्टेंस कवर कर सकती थी, ताकि जितना वो पीछे रह गई थी वो निकल जाएगा। तो अब प्रीति का हमें ये पता है कि वो प्रीति 200 सेकंड के अंदर 1 किलोमीटर का डिस्टेंस कवर करती है। In 200 seconds Preeti can cover 1 kilometre. 1 kilometre का मतलब 1000 मीटर ले लेते हैं। तो एक सेकंड के अंदर वो कितना डिस्टेंस कवर करेगी, 1000 अपॉन में 200। और 10 सेकंड में कितना डिस्टेंस कवर करेगी, तो 1000 अपॉन 200 को मल्टीप्लाई कर दो आप 10 से, तो ये दो जीरो कैंसिल, 2 से कैंसिल, यानी 50 मीटर। यानी उन 10 सेकंड के अंदर प्रिया जो है 50 मीटर के डिस्टेंस से पीछे रह गई। तो प्रीति ने, प्रिया ने प्रीति को बीट किया, Priya beat Preeti by 50 metre. उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन में कहता है कि two runners A and B complete a 100 metre race in 36 second and 48 second respectively, by how much, how many metres will A defeat B. Same question है बिल्कुल, ठीक है, सेम क्वेश्चन है। दोनों का टाइम डिफरेंस निकाल लो आप। इसने 36 में किया, इसने 48 सेकंड्स में किया, तो 48 माइनस 36, तो 12 सेकंड का टाइम डिफरेंस है। तो अब आप ये निकाल लो बी जो है वो 12 सेकंड के अंदर कितना डिस्टेंस ट्रेवल करेगा। तो in 48 seconds B covers 100 metre. फिर आप पहले एक सेकंड का निकाल लो तो आ जाएगा 100 अपॉन 48, और फिर आपको 12 सेकंड्स का निकालना है तो 12 से इसको मल्टीप्लाई कर देना, 4 से डिवाइड करोगे तो आ जाएगा आपके पास 25 सेकंड्स और 25 मीटर्स। तो ए ने बी को 25 मीटर के डिस्टेंस से बीट किया। तो इसी क्वेश्चन के साथ ही जो हमारा ये चैप्टर 1 है ये कंप्लीट हो जाता है। पार्टनरशिप हमारे सिलेबस में है नहीं, तो उसको अब करने का कोई फ़ायदा भी है नहीं, नेक्स्ट ईयर आएगी जबकि जब देखेंगे। तो आज की इस वीडियो में इसी टॉपिक के साथ ही ये वीडियो हम एंड करते हैं और आई होप आपको कंसेप्ट समझ में आया होगा, ठीक है। लेकिन ये नहीं है कि ये वीडियो हो गया तो आपका पूरा क्लियर हो गया, कंसेप्ट वाइज सारा कुछ मैंने करा दिया है, बस आपको प्रैक्टिस ज़्यादा से ज़्यादा और करनी है। cbse हैंडबुक है या आपके पास कोई और बुक है, जो भी बुक है उससे आपको अच्छी तरह से प्रैक्टिस करो ताकि आप इसमें बहुत अच्छे तरीके से क्वेश्चंस को अटैम्प्ट कर सको और पूरे के पूरे मार्क्स ले सको। आज की इस वीडियो में इतना ही। Thanks all of you.